तो क्या अच्छे कर्म से बुरे कर्म कटते हैं?
ऊपर कोई मैनेजर बैठकर आपको मैनेज नहीं कर रहा। कर्म का मतलब है कि आप समझते हैं कि अपने जीवन का स्रोत आप खुद हैं। क्या आप यह सुनिश्चित करेंगे कि आपके द्वारा जागरूक होकर किए गए काम आपके जीवन का भाग्य तय करेंगे? यह आपको तय करना है।
सदगुरु, कर्म से जुड़ा एक प्रश्न है।
Um,
तो क्या अच्छे कर्म से बुरे कर्म कटते हैं?
आपने आज क्या किया? हम्म?
मैं अपने बारे में नहीं पूछ रही हूँ, मानवता के बारे में। और क्या हमारे जीवन पहले से तय है या हम इसे कर्म से बदल सकते हैं? और अच्छे कर्म क्या होते हैं?
पहले इस शब्द को समझते हैं। मुझे पता है ये अंग्रेज़ी का हिस्सा बन गया है। हम्म? कर्म अब एक अंग्रेज़ी शब्द है। कर्म शब्द का मतलब है काम। आप यहाँ बैठे हैं। यहाँ शारीरिक गतिविधि हो रही है, मानसिक गतिविधि हो रही है, भावनात्मक गतिविधि हो रही है और ऊर्जा गतिविधि हो रही है। हम सभी में, चाहे आप जगे हों या सो रहे हों, कर्म के चार आयाम हर समय होते रहते हैं। आज सुबह जागने से लेकर उस बुरे कर्म के अलावा जो आपने किया, आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। सुबह जागने से लेकर अब तक कुछ ही घंटे हुए हैं। चार आयामों के कर्म का कितना हिस्सा आपने चेतनता से किया?
क्या मुझे उत्तर देना है?
हम्म।
मैं अपने काम करते हुए जागरूक नहीं थी, वे बस होते गए।
मैं कह रहा हूँ कि लगभग हर इंसान के लिए ये एक प्रतिशत से काफ़ी कम है। अगर आप पूरे दिन को देखें तो ये एक प्रतिशत से काफ़ी कम है। तो जब आपके निन्यानवे प्रतिशत काम संयोग से हो रहे हैं या चेतनता में हो रहे हैं, आप बस ये कीजिए, आप यहाँ गाड़ी चलाइए। यहाँ ट्रैफ़िक काफ़ी धीमा है, यहाँ ये प्रयोग करना सुरक्षित है। निन्यानवे प्रतिशत समय बस आँखें बंद करके ऐसे बैठिए और बीच बीच में स्टेयरिंग संभालिए। देखते हैं पाँच मिनट में आप कहाँ होंगे। यही दुर्घटना है इंसानी जीवन की। तो आपको ये समझना चाहिए कि ये सबसे गहरा आयाम है पूर्वी सभ्यताओं का। हमने आपको बताया कि आपका जीवन आपका कर्म है, यानी आपका जीवन आपने बनाया है। कोई मैनेजर नहीं बैठा है, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ।
ऊपर कोई मैनेजर बैठकर आपको मैनेज नहीं कर रहा।
Your life is your karma.
आपका जीवन आपका कर्म है। आप इसे जैसे चलाते हैं, ये वैसे ही चलता है, ना कि किसी और तरीके से। सिर्फ़ इसलिए कि निन्यानवे प्रतिशत से ज़्यादा अचेतन तरीके से हो रहा है। ऐसा लगता है कि कोई अन्य शक्ति आपको चला रही है। सभी बुरे ड्राइवर ऐसे होते हैं। जब वे किसी तरह की टक्कर करते हैं, मैं तो अच्छे से चला रहा था, पता नहीं ये कैसे हो गया। क्या आपने ये सुना है? पता नहीं ये कैसे हो गया, कुछ अजीब सा हो गया और मेरी कार टकरा गई। नहीं, बस आप एक बेकार ड्राइवर हैं। तो जीवन के मामले में भी यही सच है। जीवन में भी यही सच है। हम आपको हर समय याद दिलाते रहते थे। इस पीढ़ी में ये खो गया है। आपकी माँ या दादी की पीढ़ी में उठते बैठते वे कर्म, प्रारब्ध, मुक्ति, मोक्ष कहती थी। ये रोज़ाना की बातचीत थी, ना कि आध्यात्मिक चर्चा। हाँ या ना? हर दिन। अब समय आ गया है कि आप उसे वापस लाएँ, क्योंकि कर्म का मतलब है आप खुद को याद दिला रहे हैं कि हर चीज़ जो मैं कर रहा हूँ और नहीं कर रहा हूँ, वो मेरी बुनियादी ज़िम्मेदारी है। अगर आप मुझसे पूछें, लोग मुझसे पूछते रहते हैं। मैंने कुछ समय तक इसके बारे में स्पष्ट नहीं कहा था, पर कुछ लोग पूछते रहते हैं, तो इन दिनों मैं उन्हें बता रहा हूँ। मिशन क्या है, वे पूछते हैं। मिशन बस यही है, धर्म से ज़िम्मेदारी की ओर। आपको लगता है कि ये वहाँ है, नहीं, ये यहाँ है। कर्म का यही मतलब है कि आप समझते हैं कि आप ही अपने जीवन का स्रोत हैं। क्या ब्रह्मांड में कोई अन्य शक्ति काम नहीं कर रही? हाँ, कर रही है, लेकिन उसका उपयोग करना भी आपका काम है, है ना? हेलो? उसका उपयोग करना भी आपका काम है, वरना क्या मतलब है? तो कर्म का मतलब है आपका जीवन आपने बनाया है, कोई और चीज़ तय नहीं कर सकती। अगर आप अपना शरीर अपने हाथों में ले लें, मान लीजिए अपने भौतिक शरीर पर आपको कुछ महारत है, तो 15 से 20 प्रतिशत जीवन और भाग्य आपके हाथों में होगा। अगर आप अपनी मानसिक प्रक्रिया को अपने हाथों में ले लें, 50 से 60 प्रतिशत जीवन और भाग्य आपके हाथों में होगा। अगर आप अपनी बुनियादी जीवन ऊर्जा को अपने हाथों में ले लें, 100 प्रतिशत जीवन और भाग्य आपके हाथों में होगा। हर युवा को इस आयाम की खोज करनी चाहिए, इससे पहले कि आप दुनिया में जाकर दूसरों को परेशानी दें। हाँ, ये बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन सुबह के बुरे कर्म को कैसे ठीक करें? आपको समझना होगा, कर्म कोई इनाम या सजा का सिस्टम नहीं है। यह बस आपके अंदर बची हुई याददाश्त है। हर चीज, हर विचार, हर भावना, हर काम, हर गतिविधि जो आप करते हैं, किसी रूप में इसमें रिकॉर्ड हो जाती है।
ये याददाश्त एक रुझान बनाती है आपके लिए, क्योंकि इतनी ज़्यादा याददाश्त इकट्ठा हो गई है, ये सॉफ्टवेयर की तरह है।
You're writing unconscious software every moment.
आप अचेतन सॉफ्टवेयर लिख रहे हैं हर पल। अगर आप यहाँ से वहाँ तक चलें, मैं कहूँगा यहाँ कम से कम 25 अलग अलग तरह की गंधें हैं। आप जागरूक नहीं हैं जब तक कि बहुत तेज गंध ना हो। किसी रूप में तेज सुगंध या दुर्गंध, तब आप ध्यान देंगे, वरना आप ध्यान नहीं देंगे। आप देखेंगे अगर एक कुत्ता आता है तो वो बस पता लगा लेता है आपने क्या किया है, क्या नहीं किया है, अच्छे और बुरे कर्म सब पता लगा लेता है। हाँ या ना? आप भी जागरूक हैं, आपका सिस्टम भी उसका बोध पाता है, क्योंकि आपका न्यूरोलॉजिकल सिस्टम कुत्ते के न्यूरोलॉजिकल सिस्टम से कहीं ज़्यादा बेहतर है। क्या आप सहमत हैं? कुत्तों को पसंद करने वाले लोग, क्या ये ठीक है? इंसानी न्यूरोलॉजिकल सिस्टम किसी भी प्राणी के न्यूरोलॉजिकल सिस्टम से कहीं ज़्यादा विकसित है। आप भी काबिल हैं, पर दिमागी गतिविधि की वजह से आप उसे चूक जाते हैं। आप एक काम कीजिए, बस जाकर कुछ समय जंगल में रहिए। आप देखेंगे कि अचानक से आपके सूंघने की काबिलियत, आप सब कुछ जान जाएँगे। बस अपनी नाक को थोड़ा ऊँचा उठाकर, अपनी नाक उठाकर आप जान जाएँगे कि क्या आ रहा है और क्या जा रहा है। आप भारत के गाँव में सुन सकते हैं, लोग कहेंगे आज बारिश होगी। आप समझे? कुछ नहीं है, ना बारिश, ना कोई संकेत, ना बादल, कुछ भी नहीं। वे बस ऐसे करेंगे और कहेंगे आज बारिश होगी, और बारिश होती है, क्योंकि वातावरण में बदलाव हो रहे हैं। तो इस अचेतन प्रकृति की वजह से अगर आप वहाँ से यहाँ आते हैं तो उदाहरण के लिए ये सारी 25 गंधें सिस्टम में रिकॉर्ड हो जाती हैं, और इसी तरह देखी गई चीजें, सुनी गई ध्वनियाँ रिकॉर्ड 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 होती हैं। तो जैसी चीजें आपने अंदर ली हैं, आप धीरे धीरे एक अचेतन रुझान बना लेते हैं। अचानक आपको यह पसंद आने लगता है, कुछ और नहीं, क्योंकि आपने वैसी सूचना अंदर ली है। ये रुझान पारंपरिक रूप से, क्योंकि आपने गंधों की बात की है, पारंपरिक रूप से हम इन्हें वासना कहते हैं। वासना बहुत अच्छी अभिव्यक्ति है, क्योंकि वासना मतलब गंध। तो गंध के आधार पर आप उसी तरह का जीवन अपनी ओर खींचते हैं, या आप उस दिशा में जाते हैं, वे यही कहना चाहते हैं। लेकिन मुख्य रूप से इसे आधुनिक शब्दों में कहें तो आप एक अचेतन सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, जिससे वे खुद ही एक निश्चित तरीके से काम करने लगता है। इससे फर्क नहीं पड़ता कि सॉफ्टवेयर क्या है। क्या आप उसे फिर से लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, वो भी आपका कर्म है। तो क्या आप अपने द्वारा किए गए अचेतन कर्मों को अपने जीवन की प्रकृति या भाग्य तय करने देंगे, या आप ये सुनिश्चित करेंगे कि आपके द्वारा किए गए चेतन काम आपके जीवन का भाग्य तय करेंगे? ये आपको तय करना है।